नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. सिरसा, फतेहाबाद व हिसार जिलों के हजारों किसान 15 जनवरी को निकालेंगे ट्रैक्टर रैली। तीन कृषि कानूनों के खिलाफ किसान संघर्ष समिति आंदोलन को लेकर 15 जनवरी को सिरसा से दिल्ली के लिए विशाल किसान ट्रैक्टर रैली निकालेगी। किसान संघर्ष समिति हिसार, फतेहाबाद व सिरसा जिला के कार्यकर्ताओं की एक मीटिंग रतिया के कम्युनिटी सेंटर में आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता गुरुबचन सिंह ने की। उन्होंने कहा कि जब तक तीन कृषि कानून वापस नहीं लिए जाते, तब तक किसान दिल्ली बॉर्डर पर बैठे रहेंगे और किसी भी कीमत पर वापस नहीं आएंगे। विश्वविद्यालयों व कॉलेजों में स्नातकोत्तर कक्षाओं की रिक्त सीट भरने की अंतिम तिथि 11 जनवरी रहेगी। हरियाणा के महाविद्यालयों व विश्वविद्यालयों में स्नातकोत्तर कक्षाओं की रिक्त सीटों को भरने के लिए उच्चतर शिक्षा विभाग ने दाखिले के लिए अंतिम तिथि 11 जनवरी 2021 तक बढ़ा दी है। विभाग के प्रवक्ता ने बताया कि उच्चतर शिक्षा विभाग के महानिदेशक ने प्रदेश के सभी राज्य विश्वविद्यालयों व प्राइवेट विश्वविद्यालयों के अलावा सभी सरकारी, एडिड व स्वयं वित्त पोषित महाविद्यालयों को निर्देश दिए हैं कि कई महाविद्यालयों की मांग को ध्यान में रखते हुए विभाग ने पीजी एडमिशन पोर्टल को 11 जनवरी 2021 तक खोल दिया है। ग्राम सचिव की परीक्षा के लिए धारा 144 लगाई, भारी वाहनों की नो एंट्री। कुरुक्षेत्र जिलाधीश एवं उपायुक्त शरणदीप कौर बराड़ ने कहा कि हरियाणा कर्मचारी द्वारा विकास एवं पंचायत विभाग की ग्राम सचिव की परीक्षा का आयोजन 9 व 10 जनवरी 2021 को कुरुक्षेत्र जिले के विभिन्न परीक्षा केंद्रों में किया जाएगा। यह परीक्षा 9 व 10 जनवरी 2021 को सुबह दस बजकर तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक व साय के सत्र में तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक आयोजित की जाएगी। इन परीक्षाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए परीक्षा केंद्रों की दो सौ मीटर की परिधि में धारा 144 लगाने के आदेश जारी कर दिए हैं। इस दौरान शहर में बाहरी वाहनों के प्रवेश पर भी पूर्णतः पाबंदी रहेगी। जिलाधीश ने जारी आदेशों में कहा कि परीक्षा के दौरान कानून व शांति व्यवस्था बनाए रखने तथा परीक्षाओं का सुचारू रूप से संचालन करवाने के लिए सभी परीक्षा केंद्रों के आसपास 200 मीटर की परिधि में धारा 144 लगाने के आदेश जारी कर दिए हैं। हरियाणा पर्यटन विभाग के प्रधान सचिव एमडी सिन्हा ने पानीपत के गांव उगराखेड़ी स्थित मराठा व अफगानी आक्रांताओं के बीच हुए युद्ध के स्थल काला आंब स्थित पर्यटन स्थल का दौरा कर भविष्य में इसे और भव्य बनाने और इसे प्रसिद्ध पर्यटक स्थल के रूप में विकसित करने को लेकर दौरा किया। एमडी सिन्हा ने काला आंब का अवलोकन करने के पश्चात कहा कि यह एक ऐतिहासिक स्थल है और पानीपत की तीनों लड़ाइयों को दर्शाता हुआ पर्यटन स्थल और भव्य रूप से किस तरह से तैयार किया जाए यह प्राथमिकता है, इसलिए मुख्यमंत्री स्वयं इसमें दिलचस्पी ले रहे हैं। हरियाणा व पंजाब के कई जिलों में दो दिन से हो रही बरसात व कड़ाके की ठंड गेहूं की फसल के लिए वरदान साबित होगी। आसमान से फसलों पर पड़ रही बूंदाबांदी गेहूं की फसल पर सोना बनकर बरस रही है। मौसम की स्थिति को देखते हुए यह अनुमान लगाया जा रहा है कि देश में इस बार रिकॉर्ड उत्पादन होगा। बरसाती ठंड से कृषि वैज्ञानिकों के चेहरे खिले हुए नजर आए हैं। करनाल स्थित राष्ट्रीय गेहूं अनुसंधान संस्थान ने 2021 में बम्पर फसल की उम्मीद जताई है। वर्ष 2021।
बहुत उम्मीदों के साथ दस्तक दे रहा है। इस वर्ष में देश में कृषि उत्पादन के लिए नए रिकॉर्ड छूने की उम्मीद है। इस बार पड़ रही कड़ाके की ठंड व बरसात गेहूँ की फ़सल के लिए वरदान साबित होगी। कृषि विशेषज्ञों की माने तो अगर कोहरा ऐसे ही लगातार पड़ता रहा तो इस बार गेहूँ की बम्पर पैदावार होने की उम्मीद है। हरियाणा में बर्ड फ्लू का खतरा मंडरा रहा है। पंचकुला के बरवाला के पोल्ट्री फार्म्स में पिछले कुछ दिनों में लगभग एक लाख मुर्गियों की मौत के बाद हड़कंप मच गया है। पंचकुला में मुर्गियों की मौत के बाद उनके सैंपल पशुपालन विभाग द्वारा लिए गए हैं। मुर्गियों की मौत से बर्ड फ्लू की आशंका जताई जा रही है। हालाँकि इसकी पुष्टि रिपोर्ट आने के बाद ही होगी। वहीं पोल्ट्री फार्म मालिकों को आशंका है कि मुर्गियों को हर साल लगाई जाने वाली रानीखेत वैक्सीन में गड़बड़ी से ऐसा हो सकता है। पंचकुला में करीब अस्सी लाख मुर्गियाँ हैं। पंचकुला के रायपुर रानी बरवाला क्षेत्र में लगभग डेढ़ सौ पोल्ट्री फार्म है। वहीं मुर्गियों की मौत के अलावा बरवाला क्षेत्र में कई जगह पर पक्षी भी मरे हुए पाए गए हैं। वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर यानी डब्ल्यूडीएफसी के 306 किलोमीटर लंबे मदार रेवाड़ी खंड एवं न्यू अटेली से न्यू किशनगढ़ के लिए डबल स्टैक यानी 1.5 किलोमीटर लंबी कंटेनर ट्रेन का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 7 जनवरी को शुभारंभ करेंगे। पीएम मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इस महत्वाकांक्षी परियोजना का लोकार्पण एवं मालवाहक ट्रेन का शुभारंभ करेंगे। पश्चिमी समर्पित माल गलियारा यानी डीएफसी के बनने से पूरे दिल्ली एनसीआर, हरियाणा, उत्तर प्रदेश व राजस्थान में माल की आवाजाही सुगम व सस्ती हो जाएगी। मौजूदा रेलवे ट्रैक पर भी संचालन का भार कम होगा, जिससे यात्री गाड़ियों को स्पीड बढ़ाना भी संभव हो सकेगा। Western dedicated freight corridor Dadri, Uttar Pradesh से लेकर मुंबई तक बनाया जा रहा है। इसके शेष हिस्से का काम भी लगभग अंतिम चरण में है। हरियाणा सरकार राज्य में पेट्रोल व डीजल की बचत तथा प्रदूषण रोकने की मंशा से इलेक्ट्रॉनिक यानी ई वाहनों को बढ़ावा देगी। किसी सरकारी विभाग में अधिकारियों को टूर पर जाने के लिए यदि किराए की गाड़ी की ज़रूरत होगी तो इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को ही किराए पर लिए जाएँगे। प्रदेश सरकार की योजना प्राइवेट क्षेत्र में भी इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की खरीद व इस्तेमाल को बढ़ावा देने की है। राज्य सरकार प्रदेश में करीब पाँच सौ स्थानों पर ई चार्जिंग स्टेशन लगाने की तैयारी कर रही है। प्रत्येक तीन किलोमीटर के क्षेत्र में यह ई चार्जिंग स्टेशन होगा। कड़वाहट भूलकर एक सुर में बोले सीरम और भारत बायोटेक, देश के लोगों की जान बचाना सबसे बड़ा टास्क। कोरोना वैक्सीन पर आमने सामने हुई देश की दो कंपनियों, सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक ने दो दिन के अंदर अपनी कड़वाहट भुला दी है। वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए मंजूरी हासिल कर चुकी दोनों कंपनियों ने मंगलवार को ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी किया। इसमें सीरम के सीईओ अदार पूनावाला और भारत बायोटेक के चेयरमैन डॉक्टर कृष्णा एल्ला ने कहा कि हमारे सामने बड़ा और महत्वपूर्ण टास्क है देश और दुनिया के लोगों की जान बचाना।
तृणमूल में टूट जारी, ममता के खेल मंत्री का भी इस्तीफा। 16 दिन पहले शुभेंदु समेत 10 विधायक भाजपा में चले गए थे। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव से पहले सियासी हलचल तेज हो गई है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के खास और पूर्व मंत्री शुभेंदु अधिकारी के भाजपा ज्वाइन करने के 16 दिन बाद खेल मंत्री और पूर्व क्रिकेटर लक्ष्मी रतन शुक्ला ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। शुक्ला बंगाल सरकार में यूथ सर्विस और स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे। उन्होंने अपना इस्तीफा मुख्यमंत्री और राज्यपाल जगदीप धनखड़ को भेज दिया है। हालाँकि उन्होंने अब तक विधायकी नहीं छोड़ी है। नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के आंदोलन का मंगलवार को इकतालीसवां दिन है। सोमवार को किसानों और केंद्र के बीच आठवें दौर की बातचीत भी बेनतीजा रही। हाल फ़िलहाल कोई रास्ता नहीं निकलता दिख रहा है। इस बीच किसानों ने टीकरी बॉर्डर पर ईंट गारा से स्थायी ठिकाना बनाना शुरू कर दिया है। आंदोलन कर रहे किसान सड़क के बीच में ही स्थायी तौर पर ऑफ़िस भी बना रहे हैं। निर्माण का काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। किसान संगठनों ने सात जनवरी को सिंधु से टीकरी, टीकरी से शाहजहांपुर, गाजीपुर से पलवल और पलवल से गाजीपुर तक ट्रैक्टर मार्च निकालने का फैसला किया है। पहले यह ट्रैक्टर मार्च 6 जनवरी, यानी आज होना था। किसानों ने साफ़ कर दिया है कि कानून वापसी नहीं तो घर वापसी भी नहीं। लंबे टकराव के लिए स्थायी निवास तो बनने शुरू हो गए हैं। राशन पानी और दूध की भी पुख्ता व्यवस्था की जा रही है। किसानों ने दूध के लिए आंदोलन स्थल पर ही गाय भैंस लाने का भी प्लान बनाया है। भारत समेत कई पड़ोसी देशों से सीमा विवाद में उलझे चीन ने 1 जनवरी से नया सुरक्षा कानून लागू किया है। इसके अलावा राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने नए साल में सबसे पहले जिस आदेश पर दस्तखत किए हैं, वह भी सेना से ही जुड़ा हुआ है। उन्होंने अपने सैनिकों को जंग के लिए हमेशा तैयार रहने के लिए कहा है। चीन के इन दोनों कदमों से सेनाओं को ज़्यादा ताकत मिलेगी। जिनपिंग ने भी अपने आदेश में कहा है कि सैनिक ट्रेनिंग के ज़रिए खुद को मज़बूत रखें और हमेशा हाई अलर्ट पर रहें। सड़सठ साल के जिनपिंग सेंट्रल मिलिट्री कमीशन यानी सीएमसी के अलावा सत्तारूढ़ चीनी कम्युनिस्ट पार्टी यानी सीसीपी के हेड हैं। लोकल मीडिया के मुताबिक जिनपिंग के आदेश में पीपुल्स लिबरेशन आर्मी यानी पीएलए और पीपुल्स आर्म्ड पुलिस फोर्स यानी पीएलएसी की ट्रेनिंग को प्रायोरिटी पर रखा गया है। चीनी सेना में करीब 20 लाख सैनिक हैं। गणतंत्र दिवस के chief guest British PM Boris Johnson ने भारत दौरा रद्द किया। बोले, अभी देश में रहना ज़्यादा ज़रूरी। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने अपना भारत दौरा रद्द कर दिया है। भारत ने उन्हें इस गणतंत्र दिवस पर बतौर चीफ गेस्ट बुलाया था। इसे उन्होंने स्वीकार भी कर लिया था। हालाँकि बाद में उनके भारत न आने की अटकलें लग रही थी। मंगलवार को इसकी पुष्टि हो गई। न्यूज़ एजेंसी राइटर्स के मुताबिक जॉनसन अब भारत नहीं आएँगे। जॉनसन ने सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से फ़ोन पर बात की। उन्होंने खेद जताते हुए कहा कि वे इस महीने भारत नहीं आ पाएँगे। उन्होंने कहा कि कोरोना की वजह से अभी देश में दोबारा लॉकडाउन लगाया गया है। जिस तरह ब्रिटेन में कोरोना का नया स्ट्रेन फैल रहा है, उस हिसाब से मेरा देश में रहना ज़रूरी है। इससे वे यहाँ के हालात पर ज़्यादा ध्यान दे पाएँगे।
मंदिर जलाए जाने पर पाकिस्तान की कोर्ट सख्त। सुप्रीम कोर्ट ने अफसरों से कहा, भीड़ ने जिस मंदिर को तोड़ा, उसे दो हफ्तों में दोबारा बनवाओ। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के करक ज़िले में जलाए गए मंदिर को दोबारा बनाने का आदेश जारी किया है। तीस दिसंबर को भीड़ ने इस मंदिर में तोड़फोड़ कर आग लगा दी थी। इस मामले में मंगलवार को सुनवाई हुई। कोर्ट ने अधिकारियों से कहा कि वे दो हफ़्ते के अंदर मंदिर दोबारा बनवाने का काम शुरू करवाएँ। कोर्ट ने एवेक्यू ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड यानी ईटीपीबी से सभी मंदिरों का ब्यौरा भी मांगा है। लोकल मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान के चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने इस मामले को खुद ही उठाया। उन्होंने पूछा कि पुलिस ने भीड़ को मंदिर में घुसने कैसे दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि मंदिर को दोबारा बनाने का खर्च उन्हीं लोगों से वसूला जाए जो इस घटना के जिम्मेदार हैं। मामले पर अगली सुनवाई दो हफ़्ते बाद होगी। श्रीलंका का व्हाइट वॉश दूसरे टेस्ट में साउथ अफ्रीका ने 10 विकेट से हराया। Elgar player of the series बने। साउथ अफ्रीका ने जोहान्सबर्ग में खेले गए दूसरे टेस्ट में श्रीलंका को 10 विकेट से हरा दिया। इस जीत के साथ साउथ अफ्रीका ने दो मैच की सीरीज़ को दो शून्य से अपने नाम किया। अफ्रीकी टीम का क्विंटन डी कॉक की कप्तानी में यह पहली टेस्ट सीरीज़ है। सेंसेक्स 260.98 अंकों की बढ़त के साथ अड़तालीस पर बंद हुआ तो वहीं एनएसई पर निफ्टी इंडेक्स भी छियासठ दशमलव छह शून्य अंकों पर, यानी चौदह हजार एक सौ निन्यानवे दशमलव पाँच शून्य पर बंद हुआ। सोने की कीमतें चौसठ रुपए बढ़कर इक्यावन हजार चार सौ अठासी रुपए प्रति दस ग्राम तक पहुँची तो वहीं चांदी तीन सौ चौहत्तर रुपए बढ़कर सत्तर हजार चार सौ दस रुपए प्रति किलोग्राम हुई। Rajasthan board of secondary education ने जारी किया रीट का नोटिफिकेशन। 11 जनवरी से 8 फरवरी तक होगा आवेदन। जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक 11 जनवरी से परीक्षा के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस शुरू होगी। परीक्षा के लिए आवेदन की आखिरी तारीख 8 फरवरी 2021 तय की गई है। वहीं परीक्षा के लिए 14 अप्रैल से एडमिट कार्ड जारी किए जाएँगे, जबकि परीक्षा 25 अप्रैल को होगी। रीट भर्ती परीक्षा मामले में राजस्थान सरकार ने बड़ा निर्णय लिया है। इस परीक्षा के लेवल वन में बीएड डिग्री धारक नहीं बैठ सकेंगे। रीट लेवल वन में केवल बीएसटीसी वाले ही एग्ज़ाम दे सकेंगे। सरकार के इस निर्णय से बीएसटीसी वालों को बड़ी राहत मिली है। सरकारी नौकरी updates. Bihar state health society में स्टाफ नर्स के 4102 पदों के लिए करें आवेदन। 20 जनवरी तक जारी रहेगी application process. Bihar state health society ने स्टाफ नर्स के 4102 यानी इकतालीस पदों के लिए भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। इन पदों पर काम करने के इच्छुक और योग्य कैंडिडेट 20 जनवरी को या उससे पहले state health society Bihar dot O R G पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। राजस्थान में मिग क्रैश, पाकिस्तान सीमा के करीब सूरतगढ़ एयरबेस पर मिग इक्कीस क्रैश, उड़ान भरते ही एयरक्राफ्ट में आग लग गई थी। राजस्थान में पाकिस्तान सीमा के पास सूरतगढ़ एयरबेस पर मंगलवार देर शाम मिग 21 फाइटर जेट क्रैश हो गया। उड़ान भरते ही इसके इंजन में आग लग गई। हादसे से पहले खुद को इजेक्ट कर पायलट सुरक्षित बाहर आ गया। आग लगने के बाद मिग एयरबेस कैंपस में ही गिर गया। उन्नीस में इस विमान को पहले सुपरसोनिक फाइटर जेट के रूप में एयरफोर्स में शामिल किया गया था। तब से अब तक मिग 21 ने 1971 के भारत पाक युद्ध, 1999 के कारगिल युद्ध समेत कई मौकों पर अहम भूमिका निभाई है।